भाई लोग, सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, हमको यहाँ पर इस ऐप पे ऑनलाइन घर बैठे पूरे यहाँ पर एक लाख पच्चीस हजार रुपए का loan अप्रूव किया गया है। आपके सामने यहाँ पर है। हम इस ऐप पे कम से कम दस हजार रुपए से लेके मैक्सिमम एक लाख पच्चीस हजार का loan अप्लाई कर पाएंगे। loan हमको यहाँ पर इंस्टेंट मिल जाएगा। हमारे loan पे बीस परसेंट का इंटरेस्ट होगा और हमारा loan का जो ईएमआई होगा आठ हजार पंचानवे पर मंथ होगा। आप लोग देख सकते हो। और हमारा loan यहाँ पर मैक्सिमम हम जो है अट्ठारह महीने के लिए ईएमआई करवा पाएंगे अपने loan पे, कम से कम छह महीने का ईएमआई करवा पाएंगे। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही कमाल का लोन ऐप जो है लेके आया हूँ। इस ऐप में अगर आप चाहोगे तो आप जो है घर बैठे अपना loan अप्लाई कर पाओगे। तुरंत आपको ऐप पे loan मिल जाएगा, पैसे मिल जाएंगे, जिसका ईएमआई आप जो है पेमेंट करते रहना। तो अगर आपको पैसे की जरूरत है और आप जो है घर बैठे अपना loan अप्लाई करना चाहते हो तो आइए मैं आपको लाइव जो है इस ऐप पे loan कैसे अप्लाई करना है घर बैठे, वो चीज मैं आपको लाइव जो है करके दिखाता हूँ। अगर आपको अप्लाई करना है तो आप एक काम करना, सबसे पहले आप इस ऐप को डाउनलोड कर लेना। ऐप का लिंक आपको इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके ऐप को डाउनलोड कर लेना। ऐप का नाम है dmi finance. Samsung के जितने मोबाइल आप जो है फाइनेंस पे लेते होगे सारे जो है dmi finance से फाइनेंस होते हैं, अगर आप लेते होगे तो ठीक है। तो इसको आप जो है डाउनलोड करके ओपन कर लेना अगर आपको dmi finance से घर बैठे loan अप्लाई करना है तो। अब भाई लोग जैसे ही आप जो है ऐप को डाउनलोड करके ओपन करोगे ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। इस ऐप पे आपको अप टू दो लाख रुपए तक loan मिलता है। तो आप इसको ओपन करोगे तो ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। नीचे चले आना, नीचे से ऐप की टर्म एंड कंडीशन को एग्री करके आप जो है कंटिन्यू पे टैप कर देना। फिर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अपना एक यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल के आप एक काम करना, सेंड ओटीपी पे टैप करना। आपके मोबाइल नंबर पे एक यहाँ पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के वेरीफाई कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना डिटेल यहाँ पर डालने का, अपना loan अप्लाई करने के लिए। तो आप एक काम करना, अपना पूरा नाम डाल देना जो नाम आपके पैन कार्ड पे होगा। फिर अपने पैन कार्ड का नंबर यहाँ पर डाल के नीचे चले आना। नीचे से आप जो है नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप चूज करना होगा, आप जो है क्या चीज करते हो। अगर आप कहीं जॉब करते हो तो आप जो है सैलरी वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना। अगर आपका कोई बिजनेस है, कोई दुकान है, तो आप जो है सेल्फ एम्प्लॉयड जो है सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद नीचे से आप जो है नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा कि आप जो है महीने कितना पैसा कमाते हो, अपना मंथली इनकम यहाँ पर डाल देना। कम से कम आप यहाँ पर पच्चीस हजार डालना, इससे कम डालोगे तो यहाँ पर चांस कम हो जाएगा loan अप्लाई करने का, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपना इनकम जो है डाल के नीचे से आप जो है नेक्स्ट कर देना।
उसके बाद भाई लोग आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा, अपना जेंडर आप जो है सेलेक्ट करके नीचे से नेक्स्ट कर देना। फिर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ जो है डालना होगा जो आपके पैन कार्ड पे होगा, तो अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल के नीचे से नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद आपका पूरा एड्रेस आपके सामने आ जाएगा, जो एड्रेस आपके आधार कार्ड पे होगा। अपना पूरा एड्रेस यहाँ पर चेक कर लेना, अगर गलत होगा तो यहाँ पर एडिट पे क्लिक करके सही से अपना पूरा एड्रेस यहाँ पर डाल देना, ठीक है। डालने के बाद नीचे आओगे, आपका रेसिडेंस टाइप आप यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। आपका खुद का घर है, किराए पर रहते हो, कैसा है वो चीज यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना। अगर आपका यही जो है परमानेंट एड्रेस होगा जहां पर आप जो है रहते हो तो इस पे आप जो है टिक करके नीचे से आप जो है नेक्स्ट कर देना। अब भाई लोग नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा अपना loan अमाउंट यहाँ पर सेलेक्ट करने का, कितना loan आपको चाहिए। तो जितना पैसा आपको चाहिए होगा, जितना पैसे की आपको जरूरत होगी loan की, उतना अमाउंट आप यहाँ पर सेलेक्ट करके नीचे चले आना, नीचे से नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद इनकी जो है टर्म एंड कंडीशन आ जाएगी सारी, आप यहाँ पर क्लिक करके अलाउ जो है कर देना तीनों टर्म एंड कंडीशन। फिर नीचे से कंटिन्यू पे टैप करोगे, फिर आपके सामने आपके loan की लिमिट आ जाएगी। इस ऐप पे आपको कितना loan मिलना है आपके सामने आपके loan की लिमिट आ जाएगी। आप लोग देख सकते हो हमको यहाँ पर dmi finance app पे पूरे एक लाख पच्चीस हजार का loan जो है मिल रहा है। हम यहाँ से कम से कम दस हजार का loan अप्लाई कर पाएंगे, मैक्सिमम एक लाख पच्चीस हजार का loan अप्लाई कर पाएंगे। हमारे loan पे बीस परसेंट का इंटरेस्ट होगा पर ईयर और हमारा जो ईएमआई होगा पर मंथ आठ हजार पंचानवे रुपये होगा। और हम अपने loan पे कम से कम यहाँ पर छह महीने का ईएमआई करवा पाएंगे, ज्यादा से ज्यादा अट्ठारह महीने का करवा पाएंगे। तो आप एक काम करना, यहाँ से अपना loan का अमाउंट जो है सेलेक्ट कर लेना, कितना loan आपको चाहिए। अगर आपको पूरा चाहिए तो यहाँ पर सेलेक्ट करके अपना ईएमआई सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद आप एक काम करना, नीचे चले आना, नीचे से आप जो है नेक्स्ट कर देना। अब भाई लोग नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने आपके loan की पूरी यहाँ पर डिटेल ओपन हो जाएगी, कितना loan अप्लाई कर रहे हो सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप लोग देख सकते हो हम यहाँ पर इस ऐप पे एक लाख पच्चीस हजार का loan अप्लाई कर रहे हैं। हमारा फीस एंड टैक्स यहाँ पर चार हजार चार सौ पच्चीस रुपये कटेगा और हमारे बैंक अकाउंट पे पैसे यहाँ पर हमको मिलेंगे एक लाख बीस हजार पाँच सौ पचहत्तर रुपये। अगर हम यहाँ पर एक लाख पच्चीस हजार का loan अप्लाई करेंगे तो सब कुछ काट पीट के एक लाख बीस हजार पाँच सौ पचहत्तर रुपये हमको मिलेंगे, ठीक है। ये सब आप यहाँ पर चेक कर लेना। फिर नीचे आओगे, आपका कितने महीने का टोटल ईएमआई होगा, कितना मंथली ईएमआई होगा, कितना पैसा आपको रीपेमेंट करना होगा, वो भी यहाँ से आप जो है चेक कर लेना। फिर अगर आपको loan अप्लाई करना है तो नीचे से आप जो है कंफर्म कर देना कि मुझको loan अप्लाई करना है, यहाँ पर टैप करके।
फिर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको दो स्टेप मात्र जो है कंप्लीट करना होगा, फिर आपका loan का पैसा आपके बैंक अकाउंट पे आ जाएगा। पहला स्टेप आपको यहाँ पर अपना केवाईसी करना होगा और दूसरा अपना एक जो है बैंक अकाउंट ऐड करके अपना ई मैंडेट कंप्लीट कर देना होगा। loan का पैसा आपके बैंक अकाउंट पे आ जाएगा। तो आप एक काम करना, सबसे पहले इसको कंप्लीट कर देना, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। फिर ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। आपको अपना डिजी लॉकर यूज करके आधार कार्ड से केवाईसी करना होगा। तो आप एक काम करना, अपने आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर डाल के नीचे आओगे, ये वाला same to same captcha code उठा के आप यहाँ पर डाल के नेक्स्ट कर देना। फिर आपके आधार कार्ड में जो आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के सबमिट कर दोगे, आपका आधार कार्ड से केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा, डन हो जाएगा। डन होने के बाद आपको एक काम करना होगा, अपना एक जो है सेल्फी क्लिक करके ऐप पे अपलोड करना होगा। तो आप एक काम करना, यहाँ पर क्लिक करके सेल्फी जो है क्लिक करके अपलोड करके आप जो है कंफर्म कर देना। फिर आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो। फिर आपको एक काम करना होगा, अपना बैंक अकाउंट यहाँ पर ऐड करना होगा। तो आप एक काम करना, कंटिन्यू पे टैप करके अपना बैंक अकाउंट यहाँ पर ऐड करके अपना ई मैंडेट आप जो है कंप्लीट कर देना। ई मैंडेट करने के लिए नीचे आओगे, आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाएंगे, पहला नेट बैंकिंग, दूसरा डेबिट कार्ड। दोनों में से कोई एक ऑप्शन आप जो है सेलेक्ट करके अपना ई मैंडेट कंप्लीट कर लेना। मैं आपको डेबिट कार्ड से करके दिखाता हूँ, यहाँ पर टैप करके नीचे से नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने आपके loan की डिटेल ओपन हो जाएगी, इसको जो है अलाउ कर देना। फिर आप एक काम करना, आपके बैंक अकाउंट पे जो आपका डेबिट कार्ड होगा, डेबिट कार्ड का नंबर आप जो है डाल के प्रोसीड करना। आपके बैंक अकाउंट पे जो आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी डाल के सबमिट कर दोगे, ई मैंडेट कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपके सामने loan का एग्रीमेंट साइन करने का पेज ओपन हो जाएगा, साइन कर देना, loan आपका अप्लाई हो जाएगा। loan का पैसा आपके बैंक अकाउंट पे कम से कम 24 घंटे के अंदर क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो भाई लोग ऐसे करके आपको यहाँ पर dmi finance app से घर बैठे अपना loan अप्लाई करना होगा। मैंने आपको लाइव जो है loan अप्लाई करने का प्रोसेस करके दिखा दिया। I hope आप करना जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो जो है पसंद आई हो, वीडियो को Like करके चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। साथ में अगर आपको ऑनलाइन अर्निंग करना है, घर बैठे पैसे कमाने हैं, तो यार हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे कई सारे ऑनलाइन अर्निंग के कैशबैक ऑफर जो है देता रहता हूं। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो, लिंक आपको इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको अर्निंग करना है तो जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो।